नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल, चैनल नंबर नौ। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस live interactive phone in session में, जिसमें हम बात करने वाले हैं हिंदी की नवी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। और उनके लिए हम ये शीर्षक लेकर आए हैं, मेरा छोटा सा निजी पुस्तकालय, जो कि धर्मवीर धर्मवीर भारती द्वारा लिखा गया है। क्या कुछ विशेष है इस आज के इस पाठ में आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं डॉक्टर नरेश कोहली, आप D E L N C E R T New Delhi से हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी नमस्कार, धन्यवाद।
और इससे पहले कि हम ये सत्र शुरू करें, बहुत ज़रूरी बातें अपने सभी दर्शकों के साथ साझा करना चाहेंगे। अगर आपके मन में कोई भी सवाल आ रहा हो तो आप हमें कॉल के माध्यम से बता सकते हैं। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class nine at the rate C I T dot N I C dot I N. और बहुत ज़रूरी सूचना आपके साथ हम साझा करना चाहेंगे regarding India's G twenty presidency. We are indeed very proud that India assumed G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation that deeply committed towards democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of all. And in doing so, manifests the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or we can say the whole world is one family. With that note, हम फटाफट अपना आज का ये सत्र शुरू करते हैं जिसमें हम पाठ लेकर आए हैं धर्मवीर भारती द्वारा लिखित पाठ मेरा छोटा सा निजी पुस्तकालय। तो हम नरेश सर आपके पास आएंगे और सबसे पहले क्योंकि हमने इस टॉपिक के साथ ही इनके लेखक के बारे में भी बताया है, तो लेखक के बारे में ही आपसे जानना चाहेंगे सर।
जी धन्यवाद रेणु। जैसा कि इसके पाठ के नाम से ही हमें स्पष्ट हो रहा होगा कि कोई व्यक्ति हैं, कोई रचनाकार हैं जो अपने निजी पुस्तकालय के बारे में हम सबको बताना चाह रहे हैं। और पुस्तकालय तो अपेक्षा की जाती है कि किसी भी विकसित सभ्य देश में कि हर व्यक्ति के पास अपनी कुछ किताबें होंगी, उसका पुस्तकालय होगा, लोग पढ़ने लिखने की आदत होगी, साक्षरता की जैसी दर होगी वैसी वैसी उसका उस समाज की जो भी सिचुएशन होगी उस हिसाब से हमें पुस्तकालयों की संख्या देखने को मिलेगी।
हम्म
लेकिन लेखक इसमें खास अपने पुस्तकालय के बारे में बताना चाह रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने अपना पढ़ने लिखने की शुरुआत से लेके और जब वो जीवन के अंतिम क्षणों में अपने कहना चाहिए कि पुस्तकालय में ही लेटे हुए हैं और वो अपनी उस पूरी प्रक्रिया को याद करते हैं कि कैसे वो पढ़ते थे, कैसे धीरे-धीरे उसके पुस्तकालय में वो किताबें जमा होती गई और आज वो हजारों की संख्या में है।
हम्म
तो कोई व्यक्ति, कोई रचनाकार किस तरह से कोई भी व्यक्ति पुस्तकों से प्रेम करता हुआ, उनको पढ़ते लिखते हुए एक अपना निजी संग्रहालय भी बना सकता है, पुस्तकालय भी बना सकता है। उसी के बारे में ये पाठ दरअसल हम सबको पढ़ने लिखने की जो संस्कृति है उसके लिए प्रेरित करता है। इससे पहले कि पाठ तो अपने आप में बहुत मुझे लग रहा है कि लंबा है और वो शायद एक कक्षा में या एक बातचीत में पूरा ना हो, लेकिन उसके कुछ बिंदु हम ज़रूर डिस्कस करना चाहेंगे बातचीत में, ताकि पहले तो यही एक रोचक है कि धर्मवीर भारती के बारे में जानना अपने आप में बड़ा रोचक है कि धर्मवीर भारती, जैसा कि विद्यार्थी हमारे उसमें भी देखेंगे, पाठ्य पुस्तक में भी ये लिखा हुआ है कि उनका जन्म 1926 में हुआ और मृत्यु उनकी उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई।
जी। हम्म।
इस अवधि के दौरान उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, बहुत सारे क्षेत्रों में कार्य किया और उनकी पहचान जो है वो एक नहीं साहित्य की अनेक विधाओं में है।
हम्म।
जैसे अगर हम शुरुआत करें कि धर्मवीर भारती का जब भी कोई नाम लेता है तो कई चीज़ें एक साथ एक जैसे कहते हैं ना एक मानक की तरह याद आते हैं। धर्मवीर भारती का नाम लेते ही एक पत्रिका सबके पाठकों के जहन में एकदम से कौंधती है और धर्मयुग आपने भी सुना होगा उसका नाम, कि धर्म बहुत ही प्रसिद्ध, जिसको कहिए कि ये कहा जाता है कि धर्मवीर भारती ने अपने जीवन काल में जिस भी साहित्यिक विधा को छुआ, जिसमें भी उन्होंने अपनी लेखनी चलाई, उसमें एक मानक स्टैंडर्ड जिसको कहते हैं, आदर्श प्रतिमान की तरह स्थापित कर दिया।
जी। ये बहुत सुप्रसिद्ध रचना है। हम्म। हम्म।
उसका उदाहरण एक यही है कि जब भी हम किसी मानक पत्रिका की, साहित्यिक पत्रिका की बात करते हैं तो आपको धर्मयुग का नाम तुरंत याद आएगा। जैसे कि सरस्वती पत्रिका का ये नाम आता है, वैसे ही धर्मयुग का नाम आएगा। उसी तरह से जैसे अब उनका दूसरा रूप है कि वो उपन्यासकार बहुत चर्चित रहे। अब उपन्यासकार में भी मैं दो नाम अगर आपके सामने लूँ तो आप शायद एक को तो जरूर पहचान लेंगे कि उनका चर्चित उपन्यास है गुनाहों का देवता, और दूसरा उसी तरह से अपने आप में एक विशिष्ट उपन्यास है सूरज का सातवां घोड़ा, कि एक इतनी रोचक शैली में लिखा गया उपन्यास, बड़ी उसकी भी कथा एक जैसे शीर्षक पे जाइए कि सूरज का सातवां घोड़ा, कि कहीं उसमें एक भविष्य की एक उसमें कह, कहना चाहिए कि भविष्य की रूपरेखा या आदर्श की तरफ इशारा किया गया है, और वो एक कहानी में सात कहानियां हैं और उसको दूसरी तरीके से देखते तो सातों कहानी मिलके एक कहानी बनाती हैं।
जी। जी। हम्म।
तो ये अपने आप में उनका जैसा कोई दूसरा उपन्यास हमें हिंदी में नहीं मिलता है। वैसे ही अगर गुनाहों का देवता कहेंगे तो बहुत चर्चित और एक, एक तरह से, और कहानियां उनकी बहुत सारी हैं, कहानी संग्रह हैं जैसे कि बंद गली का आखिरी मकान, पश्यंती, और न केवल उपन्यास कहानी बल्कि नाटक हो चाहे, और नाटक में भी एक खास विधा है उसका भी अपवाद ही बहुत कम मिलेंगे। बाद में लोगों ने कोशिश की लेकिन उतनी सफलता नहीं मिली। जैसे हम इसको अगर कहें गुनाहों का देवता और सूरज का सातवां घोड़ा, उसी तरह से अगर एक गीति नाट्य की बात करें हम, गीति नाट्य अपने आप में वो नाटक ही है लेकिन पोइट्री में लिखा गया है, वो उस शैली में लिखा गया है कि वो पूरे जो संवाद हैं वो पोइटिक है, वो गद्यात्मक नहीं पद्यात्मक संवाद है।
हम्म। ओके।
और उसकी बहुत चर्चित अंधा युग उसका नाम है, ये भी आपने देखा होगा।
हम्म।
और भारत का शायद ही कोई बड़ा रंग निर्देशक जिसको कहिए होगा जिसने उसका मंचन ना किया हो, सभी लोगों ने किया और बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही चर्चित। तो मेरा कहने का आशय ये है कि धर्मवीर भारती की जो पहचान है वो एक बहुमुखी साहित्यकार के तौर पे है, पत्रकार है, पत्रकारिता में है, उपन्यास हैं, कहानीकार हैं, नाटककार हैं, निबंधकार हैं, आलोचक हैं।
हम्म।
और आलोचक भी कोई ऐसे वैसे नहीं कि उनकी शुरुआती रचनाओं से लेके आखिर तक आप देखेंगे कि वो कहीं ना कहीं उनकी एक किताबी है कि मानवीय मूल्यों के पक्षधर वाला जो पक्ष है वो लगातार उनके साहित्य में आपको दिखाई देगा। पाठ की अगर शुरुआत में आप देखेंगे, ये पाठ आखिर निजी पुस्तकालय की जो बात करता है कि आखिर पुस्तकालय की इन्होंने चर्चा क्यों की। पाठ की शुरुआत एक ये आत्मकथात्मक शैली में लिखा गया पाठ है कि जब भी कोई व्यक्ति अपने बारे में, कोई साहित्यकार, कोई भी चर्चित व्यक्ति, और मैं यहाँ ये पाठ के बारे में तो हम बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन मैं इस बात को भी रेखांकित करना चाहूँगा कि हर कोई भी व्यक्ति, हर बच्चा, बच्ची, जिसको भी लगता है, और ये सबको लगना चाहिए कि अपनी बात अपने ढंग से वो बोल के, लिख के अभिव्यक्त करना जब शुरू करेंगे तो भाषा का एक कौशल जो कहते हैं ना, अभिव्यक्ति जब तक नहीं होगी वो अधूरी है।
हम्म। जी। हम्म।
तो वो कैसे उन्होंने शुरुआत की वो भी इसमें है। देखिए, और इसके लिखने का आप कभी भी, बच्चे भी हमारे जो साथी हैं वो जब चाहें उसकी शुरुआत कर सकते हैं और किसी भी अनुभव को लेके। देखिए, पाठ की शुरुआत कैसी हुई है कि लेखक बहुत प्रसिद्ध हैं, बहुत चर्चित हैं। हाँ, एक शैली और उनका उल्लेख मैं हमारे साथियों को जानना चाहिए कि जब भारत और पाकिस्तान, जिसको हम पूर्वी पाकिस्तान कहते थे, बांग्लादेश जब बना, उसकी जो रिपोर्टाज उस समय के धर्मवीर भारती ने पहली बार जाके युद्ध क्षेत्र में जो लिखे वो भी बेहद चर्चित हुए थे।
हम्म। ओके।
तो वो अब उनके जीवन में ये जो घटना उन्होंने कहा है, जो शुरुआत की है कि पूरी कहानी ये एक शैली है, कोई भी रचनाकार जिसको कहते हैं ना फ्लैशबैक शैली में आसानी होती है लिखने में। जैसे अगर मैं आज की ही इस घटना की, भाई जैसे अगर आपने जैसे कहा कि सर आपका वो, तो उसको हम वापस रिक्रिएट कर सकते हैं। उसी घटना को अगर हम लिख देंगे, धर्मवीर भारती अट्ठा उन्नीस सौ नवासी जुलाई की घटना ये कह रहे हैं।
हम्म।
देखिए डेट इस पे डली हुई है कि कैसे लेखक शुरुआत करता है। जुलाई उन्नीस सौ नवासी की ये घटना है।
नवासी।
बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, तीन तीन जबरदस्त हार्ट अटैक एक के बाद एक।
हम्म।
अब लेखक को ये कह रहे हैं कि लेखक अपने बारे में बता रहा, पाठ की घटना एक्चुअल में हो चुकी है।
हम्म।
अब उनको लेखक को, धर्मवीर भारती को तीन बड़े अटैक एक साथ आए और डॉक्टर ने कह दिया कि भाई इसमें बचने की संभावना लगभग शून्य है, और यहाँ तक हो गया था कि डॉक्टरों ने उनको कहा कि ये तो लगभग मृत हो गए हैं।
नहीं।
लेकिन एक डॉक्टर ने कहा कि नहीं, अगर इनमें कहीं पे भी थोड़ा सा भी प्राण बाकी है तो हम एक एक्सपेरिमेंट या कहिए कि जिसको शॉक देना कहते हैं, इलेक्ट्रिक शॉक देके वो कोशिश करते हैं, अगर शरीर में कहीं पे भी कोई प्राण होगा तो वो शायद वापस आ जाए।
हम्म हम्म।
और बता रहे हैं कि अगर वो डेड हैं तो फिर मान लीजिए कोई उनको कोई खास परेशानी तो नहीं होगी। तो ये लेखक अपने इस अनुभव से शुरुआत करता और इस प्रक्रिया के दौरान वो जिंदा हो जाते हैं। और फिर डॉक्टर कहते हैं इस, इस पूरे इस प्रोसेस में कि उनके हार्ट का 60% हिस्सा लगभग खत्म हो जाता है, केवल 40% बचता है। तो फिर वो कहते हैं कि भाई क्या करें, तो ब्लॉकेज भी हैं उसमें तीन, तो वो ये कहते हैं कि चलो ऑपरेशन करेंगे, लेकिन अभी क्योंकि ये निश्चित नहीं है कि अगर हमने ऑपरेशन किया तो वो वापस हम उसको रिवाइव कर पाएंगे या नहीं, उसका बराबर खतरा है, तो थोड़े दिन देखते हैं फिर उसके बाद देखेंगे।
हम्म।
तो और तो डॉक्टर सलाह देते हैं कि आप घर जाइए और थोड़ा आराम करिए, हिलिएगा डुलिएगा नहीं, आराम से रहिएगा और बिना हिले डुले अपने।
हम्म।
तो लेखक को उनके घर ले जाते। देखिए एक इसमें किताब में चित्र भी है, यहाँ पे वो ये कहते हैं कि जब उनको घर ले जाते हैं तो कहते हैं मुझे बेडरूम में नहीं, मेरे जो पढ़ने लिखने का कमरा है, यानी कि पुस्तकालय है, जो उनका निजी पुस्तकालय है, कि मुझे उसमें ले चलो, मैं वहाँ लेटे रहना चाहता हूँ, वहाँ मैं चीज़ों को देखना चाहता हूँ।
हम्म।
तो लगभग वो इसमें एक बड़ी कथा भी, एक रोचक उदाहरण भी देते हैं कि वो अपने पुस्तकालय में आ जाते हैं और वो कहते हैं उन्होंने ऐसा क्यों सोचा।
हम्म।
तो कथा की तरह वो कहते हैं, जैसे एक परियों की और उसकी कथा चलती है कि एक राजा है और राजा के प्राण जिसको कहते हैं ना एक तोते में है, ये बचपन में सब लोग पढ़ते हैं।
जी। जी।
तो वो कहता है कि शायद धर्मवीर भारती अपने आप को उससे जोड़ रहे हैं कि शायद मेरे प्राण जो है ना वो इन किताबों में हैं।
किताबों में? जी।
तो वो कहते हैं मुझे इस अपने पुस्तकालय में लेके चलिए। और वो इसमें फेरी टेल का उदाहरण भी दिया है कि शायद वो, और ये संख्या हजारों की है, हजारों की संख्या में किताब है उनके पास।
हम्म।
फिर वो कहते हैं कि अच्छा ये किताबें मेरे पास इतनी कैसे जमा हुई, इसकी स्टोरी मैं आपको बाद में सुनाऊंगा। उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि मुझे पढ़ने की आदत कैसे लगी।
इसमें जो पढ़ने का, इसमें जो शब्द आया है, पढ़ने की जो चाट बोलते हैं, है ना, कि आपको एक ऐसी ललक, एक ऐसी इच्छा कि आपको और कुछ अच्छा नहीं लगता, आप पढ़ते रहते पढ़ते रहते।
हम्म।
धर्मवीर भारती की भी वही आदत थी। और इस देखिए घटना कहाँ से शुरू हुई, अब वो बता रहे हैं कि भाई मेरे पिताजी कैसे थे, मेरी माता कैसी थी, कि उनका परिवार है वो आर्य समाजी परिवार था और उसके आर्य, आर्य समाज के जो संस्कार हैं वो उनमें काफ़ी गहरे थे।
हम्म।
और पिता की सरकारी नौकरी थी, अच्छा खासा काम भी था, पैसा भी था उनके पास, और बहुत सारी पत्र पत्रिकाएं उनके घर में आती थी, उसका उदाहरण भी इसमें दिया हुआ, सरस्वती का भी है। और ये बताते हैं कि दो जो बाल पत्रिकाएं थी वो खास तौर से मेरे लिए आती थी और उनका नाम है बाल सखा और चमचम।
चमचम।
अगर बचपन में ये तो घटना मुझे लग रहा है कि अगर बचपन की तीस चालीस के चालीस के दशक की बात कर रहे हैं तो बहुत पुरानी है, उस समय जो पत्रिकाएं निकलती थी। और जैसा मैंने बताया उनका परिया-, पर, जो परिवार है वो आर्य समाजी है, पिता भी माँ भी, और यहाँ तक है कि वो उन्होंने स्कूल भी, उनकी माँ ने एक आर्य समाजी स्कूल खोला और उसमें जो दयानंद सरस्वती का प्रभाव है, खास तौर से कहते हैं कि जो सत्यार्थ प्रकाश आर्य समाज की जो सबसे मानक पुस्तक है, चर्चित पुस्तक है, उसका बहुत असर पड़ा और उनकी जीवनी का बहुत असर पड़ा, उनकी घटनाओं का बहुत असर पड़ा।
हम्म, हम्म।
लेकिन अब इस कथाएं पढ़ने का और लगातार पत्र पत्रिकाओं को पढ़ने का, ये कहता है कि मुझे इतना ज़्यादा वो लग गया था तो मेरी माँ को चिंता होने लगी कि भाई अगर ये लगातार ये कहानियों की किताबें ही पढ़ता रहा तो कहीं ऐसा ना हो कि ये पढ़ाई लिखाई जो स्कूली पढ़ाई लिखाई उससे दूर हो जाए।
हम्म। छूट जाए उसकी।
और एक खतरा और उस उनको लगा कि इसका खतरा ये भी है कि ये अभी से जो दयानंद सरस्वती, उनकी जीवनी, उनको घर, उनके घर छोड़ने की कथा, साधु संन्यास, उनकी जो संगति है, कहीं ऐसा ना हो कि ये खुद भी साधु बन जाए। ये भी एक खतरा उनको लग रहा था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ।
जी। हम्म।
और वो उनके पिता इसमें बड़ा, अ, कहना चाहिए कि उस चीज़ को समझते हैं और वो कहते कि नहीं, इनको ये किताबें पढ़ने दो। ये एक वाक्य इसमें आता है कि यही जो पढ़ाई है यही ज़िंदगी में काम आएगी, इसके अलावा और कोई क-, चीज़ काम नहीं आएगी, जो पढ़ाई है यही काम आएगी।
हम्म।
और इससे आप आर्य समाजी संस्कार या परिवार के कैसे संस्कार थे ये भी एक अंदाज़ा लग जाएगा आपको कि इनको क्लास दो तक तो स्कूल ही नहीं भेजा गया।
ओके।
और वो उनके पिता को डर था कि माहौल में ये उल्टा पुल्टा सीखेंगे, गाली गलौज सीखेंगे, तो वो क्लास दो तक तो घर में ही रहे, तीसरी में उनका एडमिशन हुआ और पांचवी तक जाते जाते वो अच्छे खासे जो कहते हैं उसमें रेफरेंस है कि वो, अ, उनकी पोजीशन जो थी वो फर्स्ट हो गई।
हम्म। जी।
लेकिन हाँ, लेकिन वो ये इस बात को रेखांकित करते हैं कि इस पढ़ने लिखने का फ़ायदा ये हुआ कि उनकी पढ़ने लिखने में रुचि हो गई और उनको किसी भी कहना चाहिए किताब को पढ़ने में इतनी जल्दी रहती वो कि खा रहे हैं तो भी उसको पत्र पत्रिकाओं को साइड में रखते थे और पढ़ते रहते थे और खाते रहते।
हम्म। ओके।
तो ये इसका परिणाम ये हुआ कि वो फिफ्थ में फर्स्ट आए और ये कहते हैं कि उनको दो किताबें पुरस्कार स्वरूप मिली और दोनों इंग्लिश की किताबें थी और दोनों किताबों की भी वो चर्चा करते कि वो भी बड़ी रोचक किताबें मिली।
हम्म।
एक किताब तो उनकी थी जो उसमें दो बच्चे हैं, वो पक्षियों के घोंसले देखते रहते हैं, घूमते रहते हैं इधर उधर और इसके माध्यम से जानते हैं कि ये पक्षियों का संसार कैसा है, वो किस तरह से घोंसले बनाते हैं, कहाँ पे बनाते हैं। और दूसरी किताब जो इसमें नाम भी दिया ट्रस्टी द रग, वो ये कहते हैं कि वो समुद्री यात्राओं के बारे में है कि किस त...
ओके।
तो एक किताब पक्षी पक्षियों के पक्षियों के बारे में है, दूसरी समुद्री जीवन, उनका किस तरह से वो सामान लाते हैं, कैसे द्वीप मिलते हैं, किस तरीके का वहाँ का जो उनका रहन सहन होता है समुद्र में, वो सारी चीज़ें उसको, तो ये कहते हैं कि इन दो रचनाओं ने दो चीज़ें की।
हम्म। हम्म।
एक तो बड़ा रोचक वाक्य है कि एक तो जो पक्षियों से भरा आकाश उनके सामने खुल गया, एक आकाश की उड़ान देखिएगा, और दूसरा कहते हैं कि जो समुद्र, जो जिसको कहते हैं ना रहस्यों से भरा हुआ समुद्र, वो चैलेंजिंग लगा उनको।
हम्म। हम्म।
ये कहते हैं ये चाहते भी थे कि इनको समुद्री यात्रा का मौका मिले, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
जी।
खैर, वो अपनी इस रुचि का किस तरह से उन्होंने बाद में चल के यात्राओं में और अपने दैनिक लेखन में और बाद धीरे धीरे फिर वो बच्चे से इसमें बड़ी एक रोचक यात्रा, ये बहुत इंटरेस्टिंग है।
सर बहुत ही संक्षेप में जानना चाहेंगे।
हाँ, नहीं, मैं अब इसको आ, दो तरीके हैं हमारे पास, या तो हम इसको संक्षेप में कहना थोड़ा मुश्किल होगा तो हम कोशिश करेंगे कि इसको अगले उसमें भी जब भी बारी आएगी हमारी तो हम उसको अगले जो भी सेशन होगा उसमें बात करेंगे।
जी। हम्म। हम्म। सेशन सत्र में ले लेंगे। जी।
लेकिन ये कह रहे हैं कि उन्होंने स्कूल से कॉलेज गए, कॉलेज से यूनिवर्सिटी गए और यूनिवर्सिटी से फिर वो लेखक बने और लेखक से फिर छोड़ के वहाँ से फिर वो मुंबई गए और वहाँ पे धर्मयुग पत्रिका का संपादन किया।
हम्म।
और इसका परिणाम ये हुआ कि धर्मवीर भारती की एक ऐसी पहचान बनी, एक ऐसे मानक साहित्य के क्षेत्र में, और उनके पुस्तकालय में किस तरह की किताबें थी, शुरुआती दौर में उन्होंने पहली किताब कौन सी खरीदी, इसमें चर्चा है कि देवदास किताब की है कि किस तरीके से फिल्म, और वो मुझे लग रहा है कि हम लोग उसकी चर्चा विस्तार से करेंगे, संक्षेप में उसको हम ऐसे बीच में नहीं छोड़ेंगे।
हम्म। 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 नहीं। जी।
जी।
तो ये तो बात हुई मेरा छोटा सा निजी पुस्तकालय धर्मवीर भारती द्वारा लिखित इस पाठ की हम बात कर रहे थे। समय हमारे पास कम है, लेकिन हम जैसे सर ने कहा कि इसे दूसरे सत्र में हम ज़रूर लेने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर नरेश सर, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे सभी दर्शकों को, ख़ासतौर पर जो हमारे स्कूली विद्यार्थी हैं नवी कक्षा के, उनको ये पाठ बताया।
जी, धन्यवाद आपका भी।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपने सभी देखने वालों से हम यहाँ पर ये कहना चाहेंगे कि अभी एक छोटे से ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हम हाजिर होंगे, जो कि साइंस के नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स के लिए टॉपिक रहेगा improvement in food resources part second. इस टॉपिक पे हम बात करेंगे। एक बहुत ज़रूरी सूचना आप सभी के साथ हम साझा करना चाहेंगे NCERT की किताबों से संबंधित। NCERT textbooks for the year 2023-24 are available throughout the country, and these textbooks may be purchased directly from NCERT sales counters located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Kolkata and Guwahati. These sales counters will be functional on all the weekdays, including all the gazetted holidays, Saturdays and Sundays as well, from 9:30 a.m. to 6 p.m. You may also place order for the books online for free from NCERT, Diksha e-Pathshala website and from our mobile app as well. Please visit our website, that is ncert.nic.in. Apart from this website, you can also visit our website, that is ncertbooks.ncert.nic.i. Uh, I beg your pardon, ncertbooks.ncert.gov.in. And if you want the soft copy of all those books in PDF version, it can also be downloaded online for free from NCERT, uh, Diksha e-Pathshala website and mobile app. You have to visit our website, that is ncert.nic.in, in case you want all the authorized vendors. Me, Renu Bhatt, is taking your leave, लेकिन आप बने रहिए ई विद्या चैनल पर। नमस्कार।